So hello guys, welcome to our channel. So last video के अंदर मैंने आपको क्वेश्चंस दिए थे, सेवन क्वेश्चंस, और जो molality के बेस पे थे, molality में से कुछ कन्वर्जन के बेस पे थे। क्लियर। तो इस वीडियो में वन बाय वन ये सेवन क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। क्लियर। और आपने लास्ट में कमेंट करना है कि आपके आउट ऑफ सेवन कितने क्वेश्चंस आपके करेक्ट हैं। क्लियर। ओके। सो जो हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, I hope कि आपको क्लियर दिख रहा है। ओके। सो जो हमारा क्वेश्चन वन है, a solution contain 410.3 gram of sulfuric acid per liter of solution at 20 degree Celsius. If the density is 1.243 gram per ml, calculate its molality. देखो, सबसे पहले हमें जो भी क्वेश्चंस करना है, सबसे पहले हमें वो लिखना है कि हमें गिवन क्या है, उसके अकॉर्डिंग फिर फॉर्मूला देखना है, फिर जो गिवन हमें नहीं है डायरेक्टली तो हमें उसको फाइंड आउट करने की कोशिश करनी है। हर क्वेश्चन में हम यही करते हैं। Clear. So a solution contain 410.3 gram of sulphuric acid per litre of solution. देखो, इसका मतलब यहाँ पे सोल्यूट क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड है, और वाटर क्या है, हमारा सॉल्वेंट है। तो हमें सल्फ्यूरिक एसिड का वेट गिवन है, सो that means हमें गिवन क्या है, हमने डब्ल्यू टू गिवन है four one zero point three gram. हमें पता है कि टू हम किसके लिए यूज़ करते हैं, सॉल्यूट के लिए, और वन किसके लिए यूज़ करते हैं, हम सॉल्वेंट के लिए। क्लियर। ओके, साथ में भी गिवन है volume of solution. Volume of solution कितना है वो, वन लीटर है वो। Clear. If the density, density कितनी गिवन है हमें सॉल्यूशन की, one point two four three gram per M L, ये हमें डेंसिटी गिवन है। हमें क्या कैलकुलेट करना है, हमें molality को कैलकुलेट करना है। क्लियर। ओके, सो हमारा फॉर्मूला क्या है, डब्ल्यू टू अपॉन में मोलर मास ऑफ टू, तो ये क्या हो गया, number of moles of solute. W one अगर ग्राम में करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, हमें थाउजेंड लगाना पड़ेगा। क्लियर। सो डब्ल्यू टू हमें गिवन है और हमें डब्ल्यू टू ही गिवन है, हम डब्ल्यू वन भी हमें कैलकुलेट करना है और हमें मोलर मास भी सॉल्यूट का कैलकुलेट करना है। क्लियर। तो सबसे पहले तो मोलर मास निकालते हैं। देखो हमारे पास क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड, दो हाइड्रोजन तो टू आ गया, सल्फर का thirty two plus four into में सिक्सटीन, सो इसका आएगा नाइन्टी एट। सल्फ्यूरिक एसिड का जो हमारा मोलर मास आएगा वो क्या आएगा, ninety eight, ninety eight gram per mole. Clear. Okay, अब हमें निकालना है डब्ल्यू वन, मतलब हमें वेट ऑफ सॉल्वेंट कैलकुलेट करना है। हमें गिवन क्या है, हमें गिवन है वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। देखो हमें गिवन है वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन और साथ में डेंसिटी भी गिवन है, तो वॉल्यूम से और डेंसिटी से हम इसका मास निकाल सकते हैं। वॉल्यूम और डेंसिटी के हेल्प से मास निकाल सकते हैं सॉल्यूशन का, और जो हमें मास पता चल गया सॉल्यूशन का, अगर हम उसमें से सोल्यूट का मास को माइनस कर दें तो हमारे पास किसका मास आ जाएगा, सॉल्वेंट का मास आ जाएगा। क्लियर। तो जो हमें वॉल्यूम गिवन है उसको हम पहले मास बनाएंगे, मास सॉल्यूशन का, फिर मास में से सॉल्यूशन के मास में से सॉल्यूट का मास क्या करेंगे, माइनस करेंगे। क्लियर। Then क्या करेंगे, सॉल्यूशन में से सॉल्यूट का मास माइनस कर देंगे, हमारे पास सॉल्वेंट आ जाएगा। क्लियर।
तो पता है कि density is equal to mass by volume. Mass निकालेंगे तो क्या आएगा, डेंसिटी इंटू में वॉल्यूम। वॉल्यूम कितना है, वन लीटर है और डेंसिटी है ग्राम पर एमएल, तो हमें इसको लीटर को भी किसमें बनाना पड़ेगा, एमएल के अंदर बनाना पड़ेगा। तो ये कितना हो जाएगा, थाउजेंड एम एल इंटू में वॉल्यूम कितना है हमारा, so density one point two four three, clear, gram पर एम एल, एम एल से एम एल कैंसिल होगा तो ग्राम आ जाएगा, कितना आएगा, वन टू फोर थ्री ग्राम। तो ये क्या आ गया हमारे पास, सोल्यूशन का आ गया, ठीक है। हमें सॉल्यूट सॉल्वेंट का निकालना है, तो सॉल्वेंट का कैसे निकालेंगे हम, सॉल्यूशन माइनस सॉल्यूट। सॉल्यूशन का कितना है और सॉल्यूट का कितना है हमारे पास, सॉल्यूट का है four one zero point three, clear. तो इसको सोल्व करेंगे, इसको सोल्व करने के बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, सॉल्वेंट का आएगा वो कितना आएगा, eight three two point seven gram, eight three two point seven gram. ये हमारे पास क्या आ जाएगा, सॉल्वेंट का वेट आ जाएगा, क्लियर। बस जस्ट हमें क्या करना है, फॉर्मूले के अंदर पुट करना है। फॉर्मूला हमारा ये रहा। So molality is equal to weight of solute कितना है वो four one zero point three upon में मोलर मास ऑफ सॉल्यूट कितना है नाइन्टी एट इंटू में वेट ऑफ सॉल्वेंट कितना है वो eight three two point seven into में क्या करेंगे हम, थाउजेंड का यूज़ करेंगे, क्लियर। तो ये आ गया हमारा। इसको सोल्व कर लेंगे तो सोल्व कर लेना आप, इसके बाद जो हमारा जो आंसर आएगा वो अप्रोक्स आएगा, वो आएगा हमारा फाइव मोलल के अप्रोक्स, फाइव मोलल आंसर आएगा इसका, फाइव के अप्रोक्स इसका आंसर आएगा, क्लियर। सो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारा, सेकंड क्वेश्चन है the density of three molar. सबसे पहली बात तो molality गिवन है, कितनी गिवन है वो है गिवन थ्री। डेंसिटी गिवन है सोल्यूशन की वो कितनी है one point two five gram per M L, clear. हमें क्या करना है, molality को कैलकुलेट करना है। अब देखो हमें पता है कि molality और molality में रिलेशन हमें पता है, वो क्या होता है, molality is equal to molarity into thousand upon density into thousand minus molarity into में मोलर मास ऑफ सॉल्यूट। तो ये हमारा डेंसिटी, इसका molality और molality के अंदर रिलेशन है। molality क्या है, थ्री है, इंटू में थाउजेंड। डेंसिटी देखो मैंने बताया था कि अगर डेंसिटी ग्राम पर एमएल में के अंदर गिवन है तो आप थाउजेंड का यूज़ करोगे, तो ग्राम पर एमएल में ही गिवन है। So one point two five into thousand minus molarity कितनी है, अगेन थ्री है, इंटू में molar mass of solute, clear. अब देखो मोलर मास क्या है, हमें एन ए सी एल गिवन है, एन ए सी एल का निकालेंगे, सोडियम कितना होगा ट्वेंटी थ्री और क्लोरीन का थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, कितना आ गया fifty eight point five. So three into fifty eight point five आ जाएगा। सोल्व करेंगे इसको, यहाँ पे three thousand one two five zero minus one seventy five point five, थ्री थाउजेंड अपॉन में one zero seven four point five. So जो अप्रोक्स आंसर आएगा वो टू पॉइंट सेवन नाइन के अप्रोक्स आ जाएगा molality. क्लियर? तो इस क्वेश्चन के अंदर सिर्फ हमें वही कन्वर्जन करनी है, हमें molality गिवन है और हमें क्या कैलकुलेट करना है, हमें molality को कैलकुलेट करना है। क्लियर? ओके। सो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो आप molality और molality में रिलेशन से भी कर सकते हो और आप इस क्वेश्चन को डायरेक्ट भी कर सकते हो, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। Uh, कई बच्चों को uh, मेरे पास मैसेज आया तो सर बोलते हैं कि uh, सर इतने सारे फॉर्मूले कैसे याद रखें। देखो फॉर्मूले हैं कि अगर आप याद रख सकते हो तो अच्छी बात है, वरना आप क्वेश्चन को ऐसे भी सोल्व कर सकते हो। क्लियर? मैंने आपको दोनों ही तरीके बताए हैं, उसमें वो आपकी मर्जी है। सो थर्ड क्वेश्चन हमें the mole fraction of methanol in an aqueous solution is 0.02 and its density is this, calculate its molality. Clear? Mole fraction given है और हमें molality को कैलकुलेट करना है, सिंपल। क्लियर? सो पहले देख लेते हैं कि हमें गिवन क्या है। हमें गिवन है मोल फ्रैक्शन, किसका गिवन है, सॉल्यूट का गिवन है, वो कितना है 0.02। क्लियर? और हम सॉल्वेंट का निकाल सकते हैं one minus zero point zero two, तो कितना आ जाएगा 0.98। डन। साथ में क्या गिवन है, डेंसिटी गिवन है 0.994 ग्राम पर एम एल। ओके, हमें ये गिवन है। क्लियर? हमें क्या करना है, हमें फॉर्मूला पुट करना है, हमें molality निकालनी है और हमें मोल फ्रैक्शन गिवन है। तो हमें पता है कि molality is equal to mole fraction of solute into thousand upon क्या करेंगे, mole fraction of solvent into में मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट। ये ध्यान रखना, बाकी जो हमारे कन्वर्जन है वहाँ पे मोल मोलर मास सॉल्यूट का आता है, यहाँ पे किसका आएगा, सॉल्वेंट का आएगा। तो एक्स टू कितना है हमारा zero point zero two into thousand upon X one कितना है zero point nine eight into molar mass of solute, sorry solvent. Solvent क्या है यहाँ पर, वाटर है, और वाटर कितना होगा यहाँ पे 18 होगा। क्लियर? <clears throat> तो ऊपर कितना आ जाएगा यहाँ पे हमारा, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, तो यहाँ पे आएगा 2000 अपॉन में 98 इंटू एटी। क्लियर? तो इसको सोल्व कर लेना। सोल्व करने के बाद जो मैं आपको आंसर बताता हूँ वो आएगा 1.13 मोलल। सोल्व करने के बाद जो आंसर आएगा वो आएगा 1.13 मोलल। क्लियर? तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, जो इसका आंसर आया है 1.13। हमें मोल फ्रैक्शन गिवन था और हमें क्या कैलकुलेट करना है, हमें molality को कैलकुलेट करना है। क्लियर? <clears throat> ओके, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर क्या गिवन है, a solution is prepared by dissolving 5.64 gram of glucose in 60 gram of water, calculate. ये हमें कैलकुलेट करना है, मास परसेंटेज निकालना है दोनों का, molality निकालनी है और मोल फ्रैक्शन भी कैलकुलेट करना है। क्लियर? ओके, सो इसको सेपरेट पेज पे कर लेते हैं, क्वेश्चन थोड़ा लेंथ ही जाएगा।
ओके, सो हमें गिवन क्या है क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर, पहले वो लिख लेते हैं। A solution is prepared by dissolving 5.64 gram of glucose. That means हमें वेट ऑफ सॉल्यूट गिवन है, कितना है वो 5.64 ग्राम इन 60 ग्राम ऑफ वाटर। तो वाटर अलग से दे दिया, दैट मीन्स हमें क्या गिवन है, वेट ऑफ सॉल्वेंट कितना है वो 60 ग्राम है, ठीक है। ओके, अब हमें क्या निकालना है, सबसे पहले हमें निकालना है मास परसेंटेज ऑफ निकालने हैं हमें सबसे पहले, ठीक है। मास परसेंट निकालनी ग्लूकोज की भी वाटर की भी, क्लियर। ओके, देखो ये है हमें वेट ऑफ, uh, सॉल्यूट, ये है वेट ऑफ सॉल्वेंट। तो वेट ऑफ सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, वो क्या आएगा W one plus W two कितना हो जाएगा sixty plus five point six four, that is sixty five point six four, sixty five point six four. अब मास परसेंटेज निकालना है तो सबसे पहले निकालेंगे हम मास परसेंटेज ऑफ ग्लूकोज। कैसे निकालेंगे, ऊपर क्या आएगा वेट ऑफ ग्लूकोज, नीचे क्या आएगा वेट ऑफ सॉल्यूशन, और इंटू में क्या कर देंगे हम थाउजेंड कर देंगे, तभी तो क्या निकलेगा मास परसेंटेज निकलेगा। ग्लूकोज का वेट कितना है फाइव पॉइंट सिक्स फोर अपॉन में सॉल्यूशन का कितना है, सॉल्यूशन का sixty five point six four, और इंटू में क्या कर देंगे हम हंड्रेड कर देंगे, क्लियर। तो इसको सोल्व करना है, यहाँ से सोल्व करने के बाद हमारा आ जाएगा एट पॉइंट फाइव नाइन परसेंट। मतलब जो हमारा टोटल सॉल्यूशन है, टोटल सॉल्यूशन के अंदर eight point five nine percent क्या है, ग्लूकोज है। वाटर का निकालना है तो वाटर का क्या करेंगे हम हंड्रेड में से माइनस कर देंगे, सो हंड्रेड माइनस eight point five nine, ultimately कितना आएगा नाइन्टी वन पॉइंट फोर के अप्रोक्स आ जाएगा, फोर वन। तो ये आ जाएगा हमारा mass percentage of water, clear. तो मास परसेंटेज हमें पता है कि कैसे निकालते हैं, जिसका, जिसका भी निकालना है उसका वेट ऊपर रखेंगे, नीचे क्या करेंगे वेट ऑफ सॉल्यूशन, और इंटू में क्या कर देंगे हंड्रेड कर देंगे, तो ये आ जाएगा, clear. Okay, so second part इसका, सेकंड पार्ट में क्या निकालना है हमें, molality को कैलकुलेट करना है। सो molality है क्या, फॉर्मूला डब्ल्यू टू अपॉन में मोलर मास ऑफ टू मतलब solute into W one grams में, और इंटू में क्या आएगा थाउजेंड आ जाएगा। डब्ल्यू टू गिवन है, डब्ल्यू वन भी गिवन है, मोलर मास निकालना है हमें सॉल्यूट का, क्लियर। अब देखो हमारे पास क्या है, हमारे पास है ग्लूकोज, फॉर्मूला क्या होता है उसका C six H twelve O six, so twelve into six plus twelve into one plus six into sixteen, कितना आएगा वन एटी आएगा। ये आपको वैसे भी याद होना चाहिए, ग्लूकोज का जो मोलर मास होता है वो कितना होता है वन एटी होता है। फॉर्मूले के अंदर पुट करेंगे, डब्ल्यू टू कितना गिवन है five point six four, molar mass of solute वो कितना गिवन है हमें, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट अभी निकाला हमने कितना है one eighty, molar mass of weight of solvent वो कितना है सिक्सटी, इंटू में क्या करेंगे थाउजेंड करेंगे, क्लियर। सो अल्टीमेटली इसको सोल्व कर लेना, सोल्व करके जो हमारा आंसर आएगा वो आएगा zero point five two two molal.
Zero point five two two molal आ जाएगा हमारा molality of this solution. Clear? Okay, next निकालना हमें मोल फ्रैक्शन निकालना है, mole fraction of each glucose and water. वो तो हम अगर एक का भी निकालेंगे तो हम बाकियों का इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। क्लियर? तो हमें मोल फ्रैक्शन निकालना है। सो, अगर मैं मोल फ्रैक्शन की बात करूं, अगर मैं सॉल्यूट का निकाल रहा हूं तो फॉर्मूला क्या है, एन टू अपॉन में N one plus N two, ठीक है। या तो आप डायरेक्ट कन्वर्जन कर लो कि molality गिवन है और मोल फ्रैक्शन कैलकुलेट करना है, क्लियर। वरना आपको, आपको जब सब कुछ गिवन है तो आप डायरेक्ट फॉर्मूले के अंदर ही पुट करो उसको। एन टू क्या होगा, डब्ल्यू टू अपॉन में मोलर मास ऑफ टू, और डब्ल्यू टू कितना है हमारा five point six four, molar mass कितना है हमारा सॉल्यूट का, वो है वन एट्टी। क्लियर। ऐसे ही एन वन निकलेगा, एन वन क्या आएगा, डब्ल्यू वन अपॉन में molar mass of one, W one कितना है सिक्सटी और मोलर मास कितना है इसका एटीन है, तो यहाँ पे आएगा zero point zero three one three और यहाँ पे आ जाएगा थ्री पॉइंट थ्री थ्री। फॉर्मूले के अंदर पुट करेंगे, एन टू कितना है हमारा zero point zero three one three, zero point zero three one three plus three point three three, इसको सोल्व करने के बाद आएगा zero point zero zero nine three. Clear. ये तो आ गया हमारा सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन। सॉल्वेंट का निकालेंगे तो क्या आएगा वो one minus zero point zero zero nine three, कितना आएगा zero point nine nine zero seven, zero point nine nine zero seven. तो ये आ जाएगा हमारा mole fraction of solvent. Clear. तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। सो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, the density of three molar sodium thiosulphate N A two S two O three is one point two five gram per M L. हमें डेंसिटी दी हुई है और हमें क्या दी हुई है, molality दी हुई है। हमें क्या कैलकुलेट करना है, परसेंटेज निकालनी है, मोल फ्रैक्शन और मोलैलिटीज निकालनी है। सो, पहले हमें जो गिवन है वो लिख लेते हैं, क्या क्या हमें गिवन है। हमें molality दी हुई है थ्री, हमें डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन दी हुई है कितनी, one point two five gram per M L. सबसे पहले निकालना है मास परसेंटेज निकालना है हमें। क्लियर। तो देखो अब तो हमें डायरेक्ट ही पता है, आ, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन निकालना है मास, मतलब हमने percentage W by W calculate करना है। सो molality में और परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू में रिलेशन पता है। क्लियर। तो क्वेश्चन तो आप नॉर्मल से भी हो जाएगा, पर वो क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी जाएगा। अगर आपको रिलेशन याद है, आपको फॉर्मूला याद है, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हो जाएगा। So molarity is equal to percentage W by W into density of solution into ten upon में मोलर मास ऑफ सॉल्यूट। तो ये हमारा फॉर्मूला है। क्लियर। तो जो molality है, molality कितनी है हमारी three, percentage W by W हमें कैलकुलेट करना है, percentage W by W. Density कितनी गिवन है one point two five into ten upon molar mass of solute. अब सोडियम थायोसल्फेट है इसका, तो हमें मोलर मास निकालना पड़ेगा। Clear. So N A two S two O three, sodium का होता है ट्वेंटी थ्री, तो twenty three into two, sulphur का thirty two, thirty two into two, oxygen का sixteen into three, forty six plus sixty four plus forty eight. तो यहाँ से कितना आएगा हमारा वन फिफ्टी एट के अप्रोक्स आ जाएगा ग्राम पर मोल। क्लियर। तो फॉर्मूले के अंदर यहाँ वन फिफ्टी एट पुट करेंगे, तो इसको सोल्व करेंगे। सोल्व करने के बाद जो हमारा परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू है वो आएगा हमारा thirty seven point nine two, percentage W by W आएगा हमारा thirty seven point nine two. अब ये ध्यान रखना कि जो ये हमारा परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू है ये सोडियम थायोसल्फेट का है, ये हमारा सोल्यूट का है। अगर हमें वाटर का निकालना है तो हम क्या करेंगे, इसको हंड्रेड में से माइनस कर देंगे, तो वो क्या आ जाएगा हमारा वाटर का आएगा। बट इस टाइम जो ये है वो है हमारा N A two S two O three, sodium thiosulphate का है ये। क्लियर। तो यहाँ पे हमें डायरेक्ट हमने कन्वर्जन का यूज़ किया और डायरेक्ट हमने इसको सॉल्व कर लिया। ओके, नेक्स्ट में हमें निकालना है मोल फ्रैक्शन निकालना है। क्लियर। मोल फ्रैक्शन निकालना है, फिर हमें नेक्स्ट क्या निकालना है, हमें मोलैलिटीज निकालनी है। क्लियर। ओके, अब हमें पता है कि molality में और मोल फ्रैक्शन में डायरेक्ट रिलेशन है, ये भी हमें पता है molality, molality में और मोल फ्रैक्शन में। So molarity is equal to mole fraction of solute into density of solution into thousand upon में X one M M one X two into M M two, ये है। पुट करें, molality हमें थ्री गिवन है, एक्स टू तो हमें निकालना है, उसको मैंने एक्स लेट कर लिया। Density of solution one point two four two five into thousand. अब देखो एक्स टू तो मैंने एक्स मान लिया, मतलब density mole fraction of solute तो मैंने एक्स लेट कर लिया। मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट क्या होगा, उसको मैं वन माइनस एक्स कर देता हूँ, क्योंकि दोनों का सम क्या होगा, वन होगा। Molar mass of solvent eighteen plus X two कितना होगा, एक्स मोलर मास ऑफ, अभी निकाला हमने one fifty eight, so three is equal to यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास one two five zero x, eighteen minus eighteen x plus one fifty eight x. फिर तो यहाँ से आएगा one two five zero x upon eighteen plus one forty x. Clear. So इसको सोल्व करेंगे और यहाँ पे कितना आएगा fifty four plus four twenty x one two five zero x, fifty four is equal to one two five zero x minus four twenty x. So ये आएगा हमारे पास यहाँ पे, इसको जब हम सोल्व करेंगे तो आएगा eight thirty x. So fifty four by में एट थर्टी करेंगे तो हमारे पास अल्टीमेटली आएगा zero point zero six five.
Zero point zero six five. That means ये आ गया हमारे पास mole fraction of solute zero point zero six five. Solvent का निकालना है तो मैं बोल रहा हूँ कि वन माइनस क्या कर दो, zero point zero six five, तो ये आ जाएगा, इसको सोल्व कर लेना। क्लियर? तो सेकंड क्वेश्चन भी हो गया। हमें क्या निकालना था, mole fraction of sodium thiosulphate निकालना है। थर्ड क्वेश्चन हमें क्या निकालना है, molality को कैलकुलेट करना है। अब हमें पता है कि molality में और molality में relation, molality is equal to molarity into में, molality इनटू में क्या आएगा, thousand upon density into thousand minus molarity into में molar mass of solute. So molality is equal to, molarity कितनी है, थ्री है, इंटू थाउजेंड, डेंसिटी कितनी गिवन है, one point two five into thousand minus molarity कितनी गिवन है, थ्री, और मोलर मास ऑफ सॉल्यूट अभी निकाला हमने वो कितना है, वन फिफ्टी एट। क्लियर? तो इसको सोल्व करेंगे, सोल्व करने के बाद जो हमारे पास आएगा यहाँ पे molality आएगी हमारे पास three point eight six molal, three point eight six molal आ जाएगी। क्लियर? थ्री पॉइंट एट सिक्स हमारा इसका क्या आएगा, आंसर आएगा। क्लियर? तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, जहाँ पे हमने फर्स्ट पार्ट में हमने परसेंटेज निकाला, सेकंड पार्ट में हमने मोल फ्रैक्शन निकाला और थर्ड पार्ट में हमने क्या निकाला, मोलैलिटीज़ को कैलकुलेट किया। अच्छा, मोलैलिटीज़ हमें दोनों की निकालनी है, molalities of N A positive और एस टू ओ थ्री। देखो क्वेश्चन के अंदर ना ये जो molality आई है ये हमारी सॉल्यूशन की आई है, molality solution की है ये। क्लियर? अब देखो हमें क्वेश्चन के अंदर क्या निकाला है, molalities of N A positive and S two O three two negative, हमें आयंस की निकालनी है और हमें किसकी गिवन है ये, हमें जो हमने यहाँ से कैलकुलेट की है ये तो हमने सॉल्यूशन की कैलकुलेट करी है। क्लियर? देखो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमें जस्ट सिंपल करना है कि जो भी हमें, जैसे हमारे पास ये है सोडियम थायोसल्फेट है, अब जैसे हम इसको ब्रेक डाउन करेंगे तो हमें यहाँ से क्या मिलेगा, दो एन ए पॉजिटिव आयन और एक क्या मिलेगा, S two O three two negative ion. कि एक सोडियम थायोसल्फेट से दो तो हमें सोडियम के आयन मिल रहे हैं और एक क्या मिल रहा है हमें, S two O three two negative, हमें उसका आयन मिल रहा है। क्लियर? अब ये जो molality है वो सोल्यूशन की है, ये molality क्या है, सोल्यूशन। सोल्यूशन का मतलब है कि जब ये हमने एक आयन के अकॉर्डिंग, मतलब एक कंपाउंड के अकॉर्डिंग हम इसको ले रहे हैं, अब एक में से एक ही हमें ये मिल रहा है और दो क्या मिल रहे हैं, ये मिल रहा है। क्लियर? तो जो molality इसकी है और जब हम इसकी molality निकालेंगे तो उसको क्या कर देंगे, ट्वाइस कर देंगे, और जितनी molality इसकी है उतनी molality क्या होगी, थायोसल्फेट की होगी। क्लियर? क्योंकि ये हमने निकाली कि जब हमने जो N A two S two O three जब वो पूरा एक कंपाउंड है, मतलब वो डिसोसिएट नहीं हो रहा, अगर वो डिसोसिएट हो रहा है सो एन ए पॉजिटिव की क्या होएगी, दो गुना हो जाएगी उससे, और उसकी क्या होएगी, वही रहेगी। क्लियर? तो अब मैं निकाल रहा हूँ molality एन ए पॉजिटिव की, तो वो कितनी होएगी, हम ट्वाइस इंटू कर देंगे थ्री पॉइंट एट सिक्स, कितना आएगा वो सेवन पॉइंट सेवन टू के अप्रोक्स आ जाएगा। क्लियर। और जब हम निकालेंगे molality S two O three thiosulphate की तो वो क्या आएगी, सेम आएगी थ्री पॉइंट एट सिक्स आएगी। क्लियर। तो एन ए पॉजिटिव क्या हो जाएगी वो, एन ए पॉजिटिव के अकॉर्डिंग जो आंसर आएगा इसका वो आएगा सेवन पॉइंट सेवन टू के अप्रोक्स आएगा, एक बार कैलकुलेट कर लेना। और इसके अकॉर्डिंग क्या आएगा, थ्री पॉइंट एट सिक्स आएगा। क्लियर। तो क्योंकि हमें सोडियम थायोसल्फेट से दो सोडियम के आयन मिल रहे हैं तो molality भी क्या हो जाएगी, ट्वाइस हो जाएगी, और एक क्या मिल रहा है, एक थायोसल्फेट मिल रहा है तो molality क्या रहेगी, सेम रहेगी जितनी सॉल्यूशन की है। क्लियर। तो इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, बाकी आप अगर है कि नॉर्मल उसको करना है, आयंस के अकॉर्डिंग करना है इसको, तो उस तरह भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। आंसर मैंने बता दिया कि आंसर ये आएंगे आपके इसके। Clear. Okay, so next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने आपको पहले बोला था कि क्वेश्चन नंबर सिक्स और जो क्वेश्चन नंबर सेवन है वो दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लियर। ओके, सो जो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पहले देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर गिवन क्या है। देखो हमें निकालने molality ऑफ मिक्सिंग, हमें क्या कैलकुलेट करना है, molality ऑफ मिक्सिंग को कैलकुलेट करना है of a solution made by mixing equal volume of thirty percent by mass of sulphuric acid density this and seventy percent by mass of sulphuric acid density this. Clear. अब देखो हमें क्या है, हमें दो सल्फ्यूरिक एसिड गिवन है, H two S O four, H two S O four. Clear. Okay, ये है थर्टी परसेंट, ये है थर्टी परसेंट बाय मास, मतलब थर्टी परसेंट लिख दो डब्ल्यू बाय डब्ल्यू, और ये कितना है हमारा seventy percent W by W है। क्लियर। इसकी डेंसिटी कितनी है, इसको मैं ए मान रहा हूँ, इसको मैं बी मान रहा हूँ, तो डेंसिटी ऑफ ए कितनी है वो इसकी one point two one eight gram per M L. Density of B कितनी है वो है वन पॉइंट सिक्स वन जीरो। ठीक है। अब देखो हमें यहाँ पे बोला गया है कि what would be the molalities of a solution, what would be the molalities of solution made by mixing equal volume. जो जो हमने दो हमारे पास सोल्यूशन है उसका हमने इक्वल वॉल्यूम लिया है। ठीक है, <clears throat> हमने दोनों का इक्वल वॉल्यूम उसको क्या किया, मिक्स किया। अब देखो अगर हमने दोनों का इक्वल वॉल्यूम लिया है तो हम लेट कर लेते हैं कि जो हमने वॉल्यूम लिया है वो हंड्रेड एम एल लिया है ईच, जो हमने वॉल्यूम है वो कितना है हमारा हंड्रेड एम एल है। Clear. So let hundred M L each H two S O four solution, कि जो वॉल्यूम है सॉल्यूशन का वो हंड्रेड एम एल है ईच है, मतलब हर एक का हंड्रेड हंड्रेड एम एल हमने दोनों को मिक्स किया है। क्लियर। ओके, हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है मोलालिटीज निकालनी है मिक्सिंग की। क्लियर। ओके, देखो molality निकालने के लिए पहले हमें क्या पता होना चाहिए, हमें पूरा का पूरा सल्फ्यूरिक एसिड का वेट पता होना चाहिए, और साथ में हमें वेट पता होना चाहिए किसका, वाटर का भी पता होना चाहिए, तभी तो हम क्या करेंगे molality को कैलकुलेट कर सकते हैं। क्लियर। ओके, सो पहले मैं ए के अकॉर्डिंग चल रहा हूँ। ए में क्या है, thirty percent W by W है, इसका मतलब क्या है कि thirty gram H two S O four है इन हंड्रेड ग्राम सोल्यूशन में। यही तो मतलब है इसका कि thirty gram sulphuric acid in hundred gram of solution. Clear. अब देखो ये है हंड्रेड ग्राम सोल्यूशन और हमें इसकी क्या गिवन है, हमें इसकी डेंसिटी गिवन है। हाँ, ये है हंड्रेड ग्राम सोल्यूशन और हमें इसकी क्या गिवन है, डेंसिटी गिवन है। तो हम क्या कर सकते हैं, हमें मास कैलकुलेट करना है, तो हमें उस, उस डेंसिटी का हमें हम क्या करेंगे, एक काम करते हैं, इसका हमें वॉल्यूम हमने लेट कर लिया कि हंड्रेड एम एल दोनों का वॉल्यूम, इसका भी हंड्रेड एम एल है, इसका भी क्या है हंड्रेड एम एल है। तो हंड्रेड एम एल है volume of solution, volume of solution कितना है हंड्रेड एम एल है। देखो हमें वेट कैलकुलेट करना है तो हमें इस वॉल्यूम को कन्वर्ट करना पड़ेगा वेट में with the help of density. Clear. तो मास कितना आएगा सॉल्यूशन का, mass of solution density into में वी, डेंसिटी कितनी है वो है वन पॉइंट टू वन एट और वॉल्यूम कितना है वो है हंड्रेड एम एल। तो कितना आ गया हमारे पास मास ऑफ सॉल्यूशन, वो आ गया one two one point eight gram mass of solution आ गया हमारे पास। क्लियर। अब देखो thirty percent W by W का मतलब है कि थर्टी ग्राम सल्फ्यूरिक एसिड है हंड्रेड ग्राम ऑफ सॉल्यूशन में। अब जो इस सोल्यूशन का जो मास आया वो कितना आया, one two one point eight gram आया। देखो हंड्रेड ग्राम में तो इतना है सल्फ्यूरिक एसिड, इतने ग्राम में कितना सल्फ्यूरिक एसिड है हमें वो कैलकुलेट करना पड़ेगा, तभी तो हम प्रॉपर सल्फ्यूरिक एसिड का वेट बताएंगे कि हंड्रेड एम एल में कितना सल्फ्यूरिक एसिड है, कितना वहां से सॉल्वेंट निकला है। Clear. Okay, so hundred gram solution के अंदर थर्टी ग्राम क्या है सल्फ्यूरिक एसिड है। एक ग्राम सोल्यूशन के अंदर कितना होगा थर्टी बाय में हंड्रेड, और कितना दिया है one two one point eight. So one two one point eight में हम निकाल लेंगे तो वो कितना आएगा, यहाँ से सोल्व करके, यहाँ से सोल्व करने के बाद ये आ जाएगा आपके पास thirty six point five four gram, thirty six point five four gram. अब देखो thirty six point five four आया, इसका मतलब है कि ए सॉल्यूशन के अंदर जो वेट है किसका, सल्फ्यूरिक एसिड का, वेट ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड वो कितना है thirty six point five four gram है। क्लियर। अब वेट ऑफ सॉल्यूशन ही पता चल गया, वेट ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड ही पता चल गया, तो वेट ऑफ वाटर भी आ जाएगा। कितना आएगा वो one two one point eight minus thirty six point five four. Clear. So इसको सोल्व करेंगे, सोल्व करने के बाद ये आएगा eighty five point two six gram, eighty five point two six gram. Clear. So देखो हम ना यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन के अकॉर्डिंग चल रहे हैं कि यहाँ पे दोनों का हंड्रेड एम एल है, तो पहले उस हंड्रेड एम एल को हमने डेंसिटी की हेल्प से मास में कन्वर्ट किया, मास आ गया। अब ये हमें परसेंटेज गिवन है कि थर्टी ग्राम है हंड्रेड में, तो इतने ग्राम में कितने ग्राम होगा सल्फ्यूरिक एसिड, वो कैलकुलेट कर लिया, उसके अकॉर्डिंग फिर वेट ऑफ वाटर भी आ गया हमारे पास। क्लियर। तो ये तो ए का था, ऐसे बी का करेंगे, बी का भी बी क्या है seventy percent W by W है, that mean seventy gram in Hundred gram solution. Clear? Okay, so, uh, हमें क्या गिवन है, वही है कि वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन कितना है, हंड्रेड एम एल है। मास निकाल लेंगे इसका, वो क्या आएगा, डेंसिटी इंटू में वॉल्यूम, हंड्रेड इंटू डेंसिटी कितनी है इसकी, one point six one, so one sixty one gram आ गया। ठीक है, सो हंड्रेड ग्राम ऑफ सॉल्यूशन में तो सेवेंटी ग्राम सल्फ्यूरिक एसिड है, एक ग्राम में कितना होगा सेवेंटी बाई हंड्रेड, और वन सिक्सटी वन में कितना होगा उसको क्या कर देंगे हम, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर? तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो हमारा आएगा वो कितना आएगा, one one two point seven gram, one one point two point seven gram आएगा। क्लियर? सो ये आ गया हमारा वन वन टू, ये आ गया हमारे पास वेट ऑफ, आ गया weight of sulphuric acid one one two point seven gram. ठीक है, वेट ऑफ सॉल्यूशन कितना था वन सिक्सटी वन, तो वेट ऑफ सॉल्यूशन कितना है वो वन सिक्सटी वन ग्राम है। सो वेट ऑफ वाटर कितना आएगा one sixty one minus one one two point seven gram, इसको माइनस करेंगे, माइनस करने पे कितना आ जाएगा forty eight point three gram, forty eight point three gram आ जाएगा ये हमारे पास। क्लियर? ओके, अब देखो अब हमें क्या करना है, हमें, हमें दोनों केस के अंदर हमें पता चल गया कि कितना अमाउंट है वाटर का दोनों में और कितना अमाउंट है हमारे पास सल्फ्यूरिक एसिड का, हमें दोनों केस में हमें पता चल गया है। क्लियर? अब हमें क्या करना है, टोटल जितना मास है एच टू एस ओ फोर का वो ऐड करना है और जितना मास है वाटर का वो हमें लिखना है वहाँ पे। क्लियर? और फिर फॉर्मूले के अंदर पुट कर देंगे। क्लियर? सो हम लिखेंगे total H two S O four कितना है, देखो यहाँ से कितना आया, यहाँ से आया हमारे पास one one two point seven, one one two point seven plus यहाँ से कितना आया था, यहाँ से आया thirty six point five four, तो टोटल हो गया हमारे पास यहाँ पे one forty nine point two gram. Total H two O कितना आएगा, यहाँ से कितना है H two O forty eight point three gram, यहाँ पे कितना एच टू है वो है eighty five point two six gram. Clear? तो ऐड करेंगे, यहाँ से ऐड करने पे कितना आ जाएगा हमारे पास, आएगा one one three point five six gram, one one three point five six gram आएगा। क्लियर? तो molality के फॉर्मूले में पुट करेंगे, molality के फॉर्मूले में क्या आएगा, सल्फ्यूरिक एसिड का one forty nine point two upon इसका मोलर मास फोर्टी एट इंटू में वाटर का वन, सॉरी सॉरी ये आएगा हमारा वन थ्री थ्री, इंटू में क्या कर देंगे हम, थाउजेंड कर देंगे। क्लियर। तो अल्टीमेटली सोल्व करके जो molality आएगी वो हमारी आएगी इलेवन पॉइंट फोर मोलल, ये हमारे आएगी molality ऑफ मिक्सिंग की। क्लियर। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये, थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन है बाकी क्वेश्चन से, तभी मैंने बोला था कि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। दोनों का वॉल्यूम हंड्रेड एम एल था, हमने उस हंड्रेड एम एल को क्या किया, डेंसिटी के हेल्प से मास में कन्वर्ट कर लिया, तो मास आ गया वो सोल्यूशन का। उसी के अकॉर्डिंग हमने एच टू एस ओ फोर निकाल दिया, फिर हमने वाटर निकाल दिया, दोनों केस हमने सेम किया, तो टोटल एच टू एस ओ फोर किया, टोटल हमने वाटर किया, तो हमारे पास क्या आ गया फिर molality आ गई यहाँ पे। क्लियर। ओके, तो अभी एक क्वेश्चन बचता है, क्वेश्चन नंबर सेवन, और जो इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा डिफरेंट अप्रोच से चलेंगे। कई बच्चों कह रहे होंगे इसके अंदर molality ज़्यादा होती है, ऑब्वियसली कईयों का आंसर तो ये होगा सर molality ज़्यादा होती है, वन मोलर ज़्यादा कंसनट्रेटेड है as compare to one molal से। क्लियर। बट आप देखना कि इसमें हम डिफरेंट अप्रोच से जाएंगे और सारे एस्पेक्ट्स कवर करेंगे इसमें। क्लियर। तो मैं इसकी एक अलग से वीडियो बनाऊंगा नेक्स्ट, एक अलग से इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो होगी जिसमें हम दोनों को कंपेयर करेंगे। क्लियर। इससे वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगी अगर इसके अंदर करेंगे तो। Okay, till then thank you.